आईए सबसे पहले इन दोनों words के pronunciation की बात कर लें पेट्रोल इस word का pronunciation है petrol वही अगर हम बाद दूसरे word की करें जो है पेट्रोल तो इस words का pronoun classification है petrol यानि पहले word का sound है petrol जबकि दूसरे word का sound है petrol आईए सबसे पहले petrol का कुछ 命पर्श देखें word patrol एक noun है साथ ही साथ वर्ब भी है जब word patrol का इस्तेमाल हम एक noun के जैसे करते हैं तो इसका meaning होता है पहरा या पहरेदारी और जब इस word का इस्तेमाल हम वर्ब के जैसे करते हैं तो इस word का meaning होता है पहरेदारी करना या गस्त करना या हिफाज़त करना जैसे माल लेजिए अगर आपको कहना हो आर्मी लगतार बारडर की पहरेदारी करते हैं यानि लगतार हिफाज़त करते हैं तो एस sentence के लिए आप कहेंगे The army regularly patrol the border यहां मैंने अपने sentence से बोला पैट्रोल द बारडर जिसका meaning of border की पहरेदारी करते हैं या हिफाज़त करते हैं मालनी जी अगर आपको कहना हो हाईवे की पहरेदार ओफीसर ने रोट को बंद कर दिया है तो एस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे हाईवे पैट्रॉल ओफीसर अगर को बंद कर दिया है यहाँ मैंने अपने सेंटेंस बोला पैट्रॉल ओफीसर जिसका मिनिंग था पहरेदार अफसर यहाँ वर्ट पैट्रॉल का इस्तिमाल एक नाउन के तौर पर हुआ है मालनी जी अगर आपको कहना हो होम गार्ड हर घंटे बिल्डिंग की पहरेदारी करता है तो एस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे यानि होम गार्ड हर घंटे बिल्डिंग की हिफाज़त करता है या पहरेदारी करता है फ्रण सुमिद करता हूँ का आपको वर्ट पैट्रॉल का मिनिंग समझ में आया वर्ट पैटरॉल का मतलब होता है पहरा या पहरेदारी और जब इस वर्ट का इस्तिमाल आप एक वर्ब के जैसे करते हैं तो इसका मिनिंग होता है हिफाज़ाद करना या पहरेदारी करना अगर हम बात petrol की करें तो word petrol का मतलब होता है तेल और आम तोर पर ये word बहुत common है जिसे हम सभी जानते हैं जैसे माल लिजे अगर आपको कहना हो मेरे bike में तेल नहीं है तो एक sentence के लिए आप कहेंगे there is no petrol in my bike यानि मेरे bike में petrol नहीं है या तेल नहीं है माल लिजे अगर आपको कहना हो पैट्रॉल की कीमत हर रोज बढ़ रही है यानि पैट्रॉल की कीमत दिन प्रति दिन बढ़ रही है तो एक sentence के लिए आप कहेंगे the price of petrol is increasing day by day यहां मैंने अपने sentence बोला day by day जिसका मिनिवा दिन प्रति दिन तो friends उमीद करता हूँ कि आपने बड़े शांदार तरीके से सीखा कि petrol और petrol में क्या फ़र्क है